ओके, तो सबसे पहले वीडियो है हमारे चाणक्य जी का, मोटा भाई का, आ, हमारे Amit Shah जी का वीडियो है। ये वीडियो देखने के बाद मुझे समझ में आया कि हमारे Amit Shah जी को islam का अच्छा नॉलेज है, काफ़ी अच्छा नॉलेज है, और अगर कोई इनसे खेलने की कोशिश करे तो इनको बहुत अच्छे से उस चीज़ का जवाब देने आता है। क्या कह रहे हैं देख लेते हैं।
है कि क्या मुसलमानों को शरिया और हदीस के हिसाब से रहने का हक नहीं है?
देखिए, ये भी एक प्रकार की भ्रांति है। शरिया और हदीस के हिसाब से 1937 से नहीं रह रहा है इस देश का मुसलमान। 1937 अंग्रेजों ने जब मुस्लिम पर्सनल लॉ बनाया तो उसमें क्रिमिनल एलिमेंट क्यों निकाल दिया भाई? फिर तो चोरी करने वाले के हाथ काट दो, बलात्कार करने वालों को रोड पर पत्थर मारकर मार दो, कोई मुसलमान सेविंग्स अकाउंट नहीं खोल सकता, सूद नहीं ले सकता, लोन नहीं ले सकता।
आय हाय हाय,
शरिया और हदीस से अगर जीना है तो पूरा जीना चाहिए।
क्या बात है,
सिर्फ चार शादी करने के लिए शरिया और हदीस क्यों आता है? ऐसा नहीं होना चाहिए। ये इस देश का मुसलमान शरिया और हदीस की सारी चीजों से अंग्रेजों के समय से कटा हुआ है और देश ढेर सारे इस्लामिक कंट्रीज भी ये छोड़ चुके हैं।
जी।
ये कांग्रेस की एपीसमेंट की पॉलिसी है, वोट बैंक की पॉलिसी है। इस देश के माइनॉरिटी इससे बाहर आए और ये सालों से नहीं है, आज से नहीं है, ऐसा नहीं है, सालों से नहीं है। आज भी सिविल सूट होता है तो देश के संविधान के हिसाब से मुस्लिम भाइयों का सिविल सूट होता है, शरिया और हदीस के हिसाब से नहीं होता, काजी के पास कोई नहीं जाता है।
जी।
तो क्या वो सब राहुल जी लागू करना चाहते हैं? चोरी करने वाले के हाथ काट दो, बलात्कार करने वालों को पत्थर मारकर मार दो, देश का जो द्रोह करेगा उसको फांसी पर चौराहे पर लटकाओ, ये सारा लाना है क्या?
बहुत जबरदस्त इन्होंने कहा है। बल्कि मैं तो रिक्वेस्ट करूंगा Amit Shah जी से कि ये जो शरिया शरिया जो करते हैं ना, इनको एक जगह पे जमा करो और इनके ऊपर क्रिमिनल वाले जो कानून है islam के वो भी लागू करो, या इनरोलमेंट स्कीम रखो आप, जो जो शरिया शरिया करते हैं, क्योंकि इससे एक और एक चीज मालूम पड़ेगी। अगर इनरोलमेंट वाला सिस्टम ये लेके आते हैं, और लाना चाहिए, मैं मेरा सजेशन है Amit Shah जी को कि इनरोलमेंट वाला सिस्टम रखो कि किन किन मुसलमानों को शरिया कानून चाहिए उनकी जिंदगियों में, एवरीथिंग, सारे सारे शरिया कानून जो है उन पे लागू होंगे। अब यहां से क्या पता चलेगा मालूम है आपको? यहां से पता चलेगा कि जितनी आबादी मुसलमानों की है उसमें से एक्चुअल मुसलमान कितने हैं जो एनरोलमेंट कर रहे हैं? आप मुझे बताइए कमेंट बॉक्स में कि अगर 40 करोड़ मुसलमान है या 20 करोड़ पकड़ लीजिए, 30 करोड़ पकड़ लीजिए, जो भी नंबर है करंटली, आपको क्या लगता है कितने परसेंट लोग जो है वो इनरोल करेंगे कि हमको हमारी जिंदगी में पूरे मुकम्मल तौर पे शरिया कानून लागू करो? यानी हम में से कोई अगर चोरी करे तो हमारा हाथ काटोगे, कोई खून करोगे तो उसका उसकी गर्दन उड़ाई जाएगी, कोई अगर बलात्कार करता है या आ, बलात्कार तो छोड़ दो, बलात्कार की सजा तो हमको ऐसा तो मिलती नहीं है Quran में। कोई अगर अडल्ट्री करता है, out of the marriage sex करता है और अगर वो शादीशुदा है तो उसको रजम किया जाएगा पत्थर मार के, जैसे कि अभी Amit Shah साहब ने कहा। और अगर वो कुंवारा है या कुंवारी है तो उसके उसको सौ कोड़े मारे जाएंगे। ये सारी चीजें इनरोलमेंट करने वाले पे पूरा पूरा उनको शरीयत देंगे। फिर मैं देखना चाहता हूं कि कितने असली वाले मुसलमान हैं जो वाकई में शरीयत चाहते हैं। ये लाओ तो सही Amit Shah जी, इनकी हिपोक्रेसी निकलेगी, इनका दोगलापन ना निकला तो मुझे बता देना। ये सब पीछे पीछे गेम करते हैं, इनमें से किसी को नहीं चाहिए शरिया, ये सिर्फ फायदे का शरिया चाहिए इनको, क्रिमिनल में शरिया नहीं लेंगे। लेके आओ, इनरोलमेंट करवाओ और इनके मुंह पे थूकने जैसा जो है ना नंबर थूक देना कि ये लो, ये तुम मुसलमान हो, ये तुम्हारी मोहब्बत है शरिया से और islam से। ये सरिया इनके पीछे पिछवाड़े में घुस जाएगा। <laughs> जी फ्रांसिस भाई, आप कुछ कहना चाह रहे हैं?
आपने बिल्कुल सही बात की है, क्योंकि अगर कोई भी अगर इंडियन यहाँ पे है, अगर यूके में है, उसको उसको भी खुद पता है। आप खुद आप आ, आके भी देख सकते हो यूके में भी आके आप यहाँ पे देखो कि पाकिस्तानी है, क्लबों में देखेंगे, यहाँ पे क्या मैं शराब पी रहे हैं, स्मोकिंग हो रही है, बुर्का पहना हुआ है, सिगरेट पी रही हैं, शॉपिंग मॉल पे जाके चलो जी जाके ताड़ियाँ मार रही हैं लड़कों को, बातें कर रही हैं, फ्लर्टिंग हो रही है, सारा कुछ हो रहा है। लेकिन जब वो प्रोटेस्ट होते हैं तो वहाँ पे चलो जी हर फ्री पैलेस्टाइन, हमारी उम्मत, हमारा ये।
तुम लोगों के पिक एंड चूज़ सारे हैं, सारे तुम लोग कहते हो कि हमारा islam, हमारा शरिया, रहते तुम लोग शरिया मुल्क में हो नहीं, लेकिन शरिया तुम लोगों को बहुत शौक, बहुत शौक है। जाके तुम लोगों ने क्लबों में नाचना भी है और ऊपर से शरिया भी चाहिए। इनके यही यही सही बात की इन्होंने, इनके अंदर पिक एंड चूज वाली आदत है, जो इन लोगों को चीज़ अच्छी लगी वो चुन ली, जो नहीं लगी भाड़ में गए।
मैं तो हमेशा से कहता आ रहा हूँ फ्रांसिस भाई कि मोमिनों के अंदर जितनी हिपोक्रेसी है, दोगलापन है, दुनिया की किसी कौम के अंदर नहीं होगा, इतना दोगलापन है।
जी।
तो अरे ब्यूटी, हमको शरिया, परिया, सरिया सारी चीजें मालूम है, तुमसे सीखने की जरूरत नहीं है।